Hello friends, welcome back to another video So, आज की वीडियो में अन्वक्सिंग करने वाले हैं Metrola G31 का दोस्तों चलिए सुरू करते हैं इसका अन्वक्सिंग और देखते हैं इसका first look और जानेंगे इसके specification के बारे में पहले इसका अन्वक्सिंग करते हैं दोस्तों इस फोन का मैंने अभी अन्वक्सिंग किया था और आप देख सकते हो यह काफी lightweight और premium quality का फोन है दोस्तों इसके RAM की बात करें दोस्तों यह 4GB RAM और 64GB इंटरल के साथ आती है और दोस्तों इसमें पॉर्टेसर जो यूज किया गया है वह Mediatek का Helio G85 है जो 2GHz पर वर्क करता है दोस्तों बैटरी की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको 5000 mh की बैटरी मिल जाती है साथ ही में आपको 20W का fast charger मिल जाता है जो काफी जल्दी आपको चार्ज करके दे देगा फोन को दोस्तों इस फोन में camera की बात करें तो दोस्तों आपको front camera मिल जाता है 13MP का जिससे आप एक चछी quality का photo ले सकते हो बैट camera की बात करें तो दोस्तों आपको इसमें primary lens मिल जाता है आपको एकटेक्स की जूमिंग मिल जाती जिसकी एडिस्नल फीचर की बात करें तो दोस्तों आपको इसमें एडिस्नल फीचर मिल जाता है ये और साथी आपको यह पीचर मिल जाता है जैसे जैसे करोगे आप आपका केमरा ओपेंड हो जाएगा एक कमाल का फीचर है आप इसको ट्राइ कर सकते हो अब बात करते हैं कनेक्टिवीटी की दोस्तों इसमें आपको बुलुतुत फाइब कर सपोर्ट मिल जाता है और यह एक 4G फोन है बात करते हैं पराइस की दोस्तो कमपनी के तरब से 4G RAM और 14G internal का जो प्राइस है वह है 13,999 लेकिन दोस्तों ओफर में आपको 10 से 11,000 में मिल जागा और जो दूसरा वेरियंट है 6G RAM और 128G internal का उसका प्राइस है 15,999 लेकिन दोस्तों आपको वह 13 से 14,000 में आपको मिल जाएगी ओफर प्राइस में तो आपको आपकोजेट करना है और उपर के हिसाब से इसको पृचेस करना है ऐसे आपका माहाँ पर जाएगा तो कमेंट करके बताएए आज का चोटा सान वोक्स मिडियो आपको कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जोड कीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जय हिंद